वेलकम स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ट्रिपल सी वाईफाई चैनल पर। आप सभी के लिए आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है, ठीक है। तो आज बात कर रहे हैं ट्रिपल सी मार्च एग्जाम को लेकर के। काफ़ी दिनों से बच्चे तैयारी में लगे हुए हैं फिलहाल, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो अभी भी तैयारी में नहीं लगे हैं या तैयारी की अभी तक उन्होंने नहीं सोचा है। अब वो सोच रहे हैं कि मुझे अब ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी करनी है क्योंकि एग्जाम पास में आ चुका है। लेकिन आप सभी को बता दें कि ये एग्ज़ाम आपके पास में ही नहीं, बल्कि जो आपने सोच रखा है कि जो एग्ज़ाम कब से शुरू होता है उससे कहीं पहले ये शुरू हो रहा है। ऐसे में आप चौंक सकते हैं क्योंकि जो बच्चे बहुत समय पहले से पढ़ रहे हैं उनको तो प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, लेकिन जो अभी सोच रहे हैं, अभी क्लासेस लेने की सोच रहे हैं, तो उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि एग्ज़ाम ये आपका जो समय होता है एग्ज़ाम शुरू होने का उससे कहीं पहले शुरू हो रहा है और डेट भी क्लियर हो चुकी है। अभी आपको दिखाएंगे कि कौन सी वो तारीख है जब से आपका एग्ज़ाम शुरू हो रहा है। ओके, तो चलिए देर ना करते हुए आपको डेट दिखाते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब से शुरू हो रहा है और फिर आपको ये भी बताएंगे कि आपको तैयारी कैसे करनी है, आपको घबराना नहीं है और इतने कम समय में भी आप अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं डेट। इसके लिए आपको ले चलते हैं वेबसाइट पर, जो कि आप देख सकते हैं student dot nielit dot G O V dot in की वेबसाइट है। और यहाँ पर जब आप आते हैं तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट नोटिस आपको ये देखने को मिलता है, आप इसे अच्छे से देख सकते हैं। और ये नोटिस में आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है D L C, E C C, triple C, ठीक है, और C C C plus E C C। ये जो एग्ज़ाम है मार्च 2020 की examination will be held from first to fifth March 2020, यानी कि एक मार्च से लेकर के पाँच मार्च तक ये एग्ज़ाम चलेंगे, ठीक है। तो जो आपका ट्रिपल सी का एग्ज़ाम है वो फर्स्ट मार्च से शुरू हो जाएगा और फिफ्थ मार्च तक चलेगा, ठीक है। अब वो हमने आपसे कहा कि ये एग्ज़ाम थोड़ा जल्दी शुरू हो रहा है, वो कैसे? अधिकांश बच्चों को ये लग रहा था कि ये जो एग्ज़ाम होता है, क्योंकि एग्ज़ाम का रूल ही है, ठीक है, जो ट्रिपल सी का एग्ज़ाम होता है वो first Saturday of the month, जो एग्ज़ाम मंथ होता है उसका पहला जो शनिवार होता है तभी एग्ज़ाम शुरू होता है, उसी डेट से एग्ज़ाम शुरू होता है, बट कई बार आगे पीछे भी हो जाता है। तो वही इस बार हुआ है। एग्ज़ाम अगर बात करें फर्स्ट सैटरडे की, ठीक है, तो जो पहला शनिवार होगा आप यहाँ देख पाएंगे, जो फर्स्ट सैटरडे था वो आपका कब था? सेवन को था, मीन्स सात तारीख को, सात मार्च को पहला सैटरडे पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ये सात मार्च को ना शुरू करके ये पहली मार्च को शुरू हो रहा है और संडे से शुरू हो रहा है। तो समझ लो आप एक वीक पहले ही मान लो, एक वीक पहले स्टार्ट हो चुका है एग्जाम आपका। ऐसे में थोड़ा सा जल्दी है और आपको, आप क्योंकि आपने टारगेट बना रखा था कि भाई छः या सात तारीख से एग्जाम शुरू होगा आपका, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी कर रहे थे।
लेकिन अब कहीं ये थोड़ा सा प्रॉब्लम कर सकता है, ठीक है। और जो बच्चे पहले से तैयारी कर रहे थे उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो अब आप जल्दी से पढ़ाई शुरू कर दीजिए, अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि एग्जाम अब आपका सात तारीख से नहीं बल्कि एक तारीख से शुरू हो रहा है और ये पाँच को ख़त्म भी हो रहा है, मीन्स चार पाँच दिन में ये एग्जाम आपका फिनिश होगा, ठीक है। तो एक मार्च को ये एग्जाम शुरू हो जाएगा और आज ट्वेंटी फोर हो चुकी है, आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं है, अच्छे से पढ़ना है अब। और बता दें कि भाई अब तैयारी आपको करनी कैसे है, तो इसके लिए आप जब हमारे यूट्यूब चैनल पर आएंगे तो बहुत सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पाएंगे बहुत सारे आ, क्लास ऑलरेडी यहाँ पर करा चुके हैं। तो वो सभी क्लास आपको बारी बारी से देखने हैं और आपको अपना जो है अच्छे से पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं, वो सारी चीज़ें आपको प्रैक्टिकल करनी भी पड़ेंगी, क्योंकि जब टाइम कम होता है तो ऐसे में आपको लगता है कि बहुत जल्दी जल्दी पढ़ लेना है और पढ़ने के लिए थोड़ा सा समय चाहिए होता है, समझने के लिए थोड़ा सा समय चाहिए होता है। तो थोड़ा सा समय दीजिए और अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस करिए अभी, ठीक है, इस एग्ज़ाम को पास करने के लिए। फिलहाल यहाँ पर अगर आप प्लेलिस्ट में आते हैं तो इस प्लेलिस्ट में बहुत सारे आपको क्लास मिल जाएंगे, जैसे कि जो फरवरी में एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, उनके लिए जो क्लास कराए थे, उसके बाद इससे पहले जो क्लास कराए थे तो वो सभी क्लास आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। उसमें जो प्रीवियस क्वेश्चन थे वो भी हमने कराए थे और भी बहुत सारे क्वेश्चन कराए थे, तो उनको अगर आप अच्छे से देखते हैं और रेगुलर क्लास करते हैं तो मुझे लगता है आप ट्रिपल सी एग्जाम को अच्छे से पास कर सकते हैं। फिलहाल ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आप तक शेयर कर दी कि भाई आप सभी रेडी हो जाओ अब, है ना, क्योंकि एग्जाम अब आपका सात से नहीं बल्कि एक मार्च से शुरू हो रहा है। ऐसे में आप बिल्कुल रेडी हो जाएं अपने एग्जाम को देने के लिए और किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में पूछ सकते हैं। Okay, thanks for watching, thank you.